हेलो फ्रेंट्स वेलकेम तो माइचैनल माइनम इस शोड़न मुकरजा और आप देखें दूस्तों हमारा टेक चैनल तो फ्रेंट्स मैं आगे आप्ट विडियो में दूस्तों वताने वाला हूं कि आपने यूट्व चैनल को पर्मनेंटली कैसे डिलेट कर सकते हैं तो चलिए दूसके लिए आप youtube.com सर्च कर लिए उसके बाद उसको डेक्स्टॉप साइट में ओपन कर लिजी उसके बद आपको क्या करना है सिंपले आपको उपने चैनल पर लोगो में क्लिक करना है और यहां पर आपको YouTube स्टूडियो में आ जाना है तो YouTube Studio में आने के बाद simply आपको यहाँ पर नीचे corner में एक setting का button दिखेगा यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर number 2 में देख सकते channel का एक options हो कर रहा है तो यहाँ पर आपको simply click करना है और आपको यहाँ पर advanced settings में आजाना है उसके बाद आप एकदम नीचे आजाएए scroll down करके फिर यहाँ पर आपको एकदम manage YouTube accounts एक option शो करेगा यहाँ पर click करना है तो यहाँ पर आने के बाद कुछ ऐसा interface शो करता है तो यहाँ पर एक और advanced settings का option दिखेगा आपको तो यहाँ पर simply आपको click करना है यहाँ पर चार नमबर में friends एक option शो करता है delete channel तो यहाँ पर simply आपको click कर देना है तो यहाँ पर channel delete के पहले एक बार verification Gmail के तरफ से मांगता है तो चलिए हम लोग यहाँ पर password अपना इंटर कर लेते हैं तो यहाँ पर हम लोग password इंटर हो चुका है और देख सकते हैं friends यहाँ पर दो option शो कर रहा है I want to hide my channel I want to permit delete my content तो simply आपको यहाँ पर नीचे delete में click करना है उसके बाद यहाँ पर friends एक option शो करेगा इसमें आपको click कर देना है इस box में उसके बाद आपको यहाँ पर delete my content में click कर देना है तो यहाँ पर verification के लिए आपको अपना Gmail जो है simply यहाँ पर आपको लिखना है तो जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपना Gmail तो अभी मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है तो चलिए यहाँ पर delete my content में click कर लेते हैं तो यहाँ पर आपका YouTube account जो है उहाँ पर remove हो चुका है तो चलिए हम लोग अपने YouTube में फिर से चले जाते हैं और देखते हैं कि मेरा channel है की नहीं तो फ्रेंट्स यहाँ से वह Gmail मेरे remove हो चुका है तो अभी हम लोग अपने mobile में जाएंगे यहाँ पर YouTube application को open करके देखते हैं कि हमारा channel है की नहीं तो फ्रेंट्स यही वह channel था तो अभी simply हम लोग यहाँ पर click करेंगे और यहाँ पर अपना your channel पर चले जाएंगे तो देख सकते है Japanese यहाँ पर चैनल डिली तो यहाँ पर चैनल को डिलीट करसकते हैं तो फ्रेंट्स वीडियोका कैसा गीस को कमेंट सकसे में बता सकते हैं वीडियो गर अच्छा लागा तो फ्रेंट्स लाइक कर देना शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब जब से कर लेना तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैहीन टाटा बाबाए